Hello and welcome everyone, मैं हूं शबनम और आज मैं आपके लिए जो recipe लेकर आई हूं वो बैचलर्स के लिए हैं जिन्होंने अभी अभी कुकिंग स्टार्ट की है, ज़्यादा नॉलेज नहीं है कुकिंग की और ज़्यादा प्रोसेस उन्हें कुकिंग का नहीं पता है। तो ये आसानी से बनने वाला तरी chicken आज हम उन्हीं के लिए लेकर आए हैं। बेहद टेस्टी तो बनता ही है, साथ में आज हम इसको आपको बहुत आसानी के साथ बनाना बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. मैंने इसको बनाने के लिए लिया है यहाँ पर 600 ग्राम chicken, जिसको मैंने अच्छी तरह से कर लिया है वॉश, और अब हम इसको करेंगे मैरिनेट। क्योंकि आज हम tari wala chicken बना रहे हैं तो इसकी बोटियों में अंदर तक फ्लेवर आने के लिए हमें इसको मैरिनेट करना बहुत ज़रूरी है। मैरिनेशन से क्या होगा कि chicken के अंदर तक मसालों का फ्लेवर बस जाएगा। इसके लिए हम सबसे पहले इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, एक टीस्पून ऐड करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून ऐड करेंगे नमक और आधा टीस्पून मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर। इसके अंदर हमें हाफ लेमन स्क्वीज़ करना है। मेरे पास लेमन नहीं है तो मैं इसके अंदर एक टीस्पून विनेगर ऐड कर रही हूँ। ये दोनों ही चीज़ें इसमें डाली जा सकती हैं। ये डालने के बाद अच्छे से मिक्स करके इसको हम आधे घंटे के लिए रख देंगे मैरिनेशन के साथ। तब तक हम करते हैं बाकी की तैयारी। तो यहाँ पर मैंने ली है दो मीडियम साइज़ की प्याज, जिसको मैंने अनियन कटर से ही कट कर लिया है इस तरह से राउंड शेप में, जो कि बहुत इजीली कट हो जाती है। तो जो बैचलर्स हैं या फिर जिन्होंने अभी अभी कुकिंग स्टार्ट की है वो अनियन कटर से बहुत इजीली इस तरह से प्याज को कट कर सकते हैं। साथ में मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज़ के टमाटर लिए थे, जिनको मैंने रफली चॉप कर लिया है। इधर हमें रेडी करने हैं थोड़े से खड़े मसाले, जिसमें मैंने यहाँ पर तीन तेज पत्ता लिए हैं, एक टीस्पून ज़ीरा लिया है, तीन मैंने यहाँ पर साबुत वाली लाल मिर्च ली है, तीन से चार लौंगे हैं, दस से बारह हमारे पास काली मिर्चें हैं, एक बड़ी काली इलायची है, चार हरी इलायची हैं और एक से डेढ़ इंच का मैंने यहाँ पर दालचीनी का पीस लिया है। और पाउडर मसालों में मैंने यहाँ पर ली है एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन एंड हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून रोस्टेड ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून मैंने यहाँ पर लिया है हल्दी पाउडर और एहतियातन हम इस्तेमाल करेंगे नमक। तो सारी तैयारी हमारी हो चुकी है, तो अब करते हैं हम कुकिंग को स्टार्ट। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक कुकर। हम अपना tari wala chicken इसी के अंदर बनाएंगे, जिससे हमारा chicken जल्दी गल जाएगा और जो मसाले हम इसमें इस्तेमाल करेंगे उन्हें हमें ग्राइंड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो कुकर के अंदर हम ऐड कर रहे हैं आधा कप मस्टर्ड ऑयल। इसको डालने के बाद तेज़ गर्म कर लेंगे और इसकी झल वगैरह निकाल लेंगे। तो तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है और उसके बाद मैंने इसको हल्का सा ठंडा भी कर लिया है। इसके अंदर हम ऐड कर देंगे अपने सारे खड़े गरम मसाले जो मैंने आपको बताए हैं और इनको डालने के बाद कुछ सेकंड के लिए इनको सौते करेंगे ताकि इनकी खुशबू रिलीज़ हो जाए ऑयल के अंदर। अब हम इसमें डाल देंगे अपनी प्याज और प्याज को हमें अच्छे से फ्राई करना है हल्का पिंकिश होने तक। इसे हमें दो से तीन मिनट ही सौते करना है। जब प्याज हमारी हल्की सी बुझ जाएगी इतना ही हमें इसको कुक करना है। तो ओवर कुक बिल्कुल नहीं करेंगे। अगर आप इसको ब्राउन कर लेंगे तो इसको गलाने में थोड़ी सी परेशानी हो जाएगी। तो यहाँ पर हमारी प्याज अच्छे से ट्रांसलूसेंट हो गई है, बुझ गई है। इतना ही हमें इसको करना था कुक। अब हम इसके अंदर टमाटर ऐड कर देंगे।
और जैसे ही हम इसके अंदर डालेंगे टमाटर, इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे नमक, जो कि बहुत अच्छा काम करते हैं टमाटर को गलाने में। तो बस इसको अच्छी तरह से कर लेंगे मिक्स। फ्लेम मैंने यहाँ पर हाई किया हुआ है, हाई फ्लेम पे हम ये सारे काम कर रहे हैं। इसके साथ ही हम इसमें सारे पाउडर मसाले ऐड कर देंगे जो मैंने आपको बताए थे। इसको डालने के बाद एक से दो मिनट के लिए हम सिर्फ भून लेंगे, क्योंकि इसकी भुनाई हम बाद में करेंगे तो इसे हमें ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। दो मिनट मैंने इसको भून लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप पानी। पानी डालने के बाद मिक्स दे देंगे और इसको हम कवर करके इसमें दो प्रेशर लगा लेंगे मीडियम फ्लेम पर। प्रेशर लगाने के बाद हम इसका प्रेशर आउट नहीं करेंगे, कुकर को हम इसी के प्रेशर के साथ छोड़ देंगे। तो दो प्रेशर आने के बाद कुकर का प्रेशर अपने आप ऑटोमेटिकली रिलीज़ हो गया है। अब हम इसको खोल लेते हैं और ये देखिए जो मसाले हमने इसमें डाले थे वो कितने अच्छे से गल गए हैं। इसे हमें सिर्फ मैश करने की ज़रूरत है। तो इस तरह का एक स्पैचुला ले लेंगे और इसको इस तरह से दबाते हुए अच्छे से मैश कर लेंगे। तो ये सारी ग्रेवी हमारी बहुत अच्छे से मैश हो जाएगी, इसे हमें ग्राइंड करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने इसको दबाते हुए अच्छे से मैश कर लिया है और ये देखिए मसाले हमारे बहुत अच्छे से मैश हो गए हैं। फ्लेम मैंने हाई कर दिया है ताकि ये साथ के साथ भुनते भी चले जाएं। अब हम इसके अंदर chicken ऐड कर देंगे और chicken को डालने के बाद हाई फ्लेम पे तीन से चार मिनट अच्छे से भूनेंगे ताकि chicken का जो मॉइस्चर है वो इसके अंदर लॉक हो जाए और chicken हमारा अंदर तक जूसी रहे। इसके साथ साथ ही हमारे मसाले भी अच्छे से भून जाएंगे और chicken भी हमारा बहुत अच्छी तरह से भून जाएगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर तकरीबन छः से सात मिनट हो चुके हैं chicken को भूनते हुए मसालों के साथ। मसाला भी भुन चुका है, chicken भी रेडी है, दोनों चीज़ अच्छे से भुन गई हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे चार पाँच हरी मिर्चें और थोड़े से हमने यहाँ पर ली है धनिया पत्ती। ये हम इसमें ऐड करके एक से दो मिनट और chicken को भून लेंगे। तो दो मिनट अच्छे से भूनने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो मैं यहाँ पर हाफ लीटर पानी ऐड कर रही हूँ क्योंकि हम इसे tari wala chicken बना रहे हैं। तो तरी बनाने के लिए हमें इसमें थोड़ा ज़्यादा पानी ऐड करना है। पानी ऐड करने के बाद एक मिक्स दे देंगे और उसको कवर करके रख देंगे हम मीडियम फ्लेम पे एक प्रेशर आ जाने तक। उसके बाद हमें इसका प्रेशर रिलीज़ नहीं करना है। सो फ्रेंड्स, एक प्रेशर आ गया था और कुकर का प्रेशर ऑटोमेटिकली रिलीज़ हो गया है। अब मैं आपको खोल कर चेक कराती हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, हमारा tari wala chicken बनकर पूरी तरह से रेडी है। कितनी अच्छी ग्रेवी बनी है, बहुत अच्छी सी तरी बनकर रेडी हुई है और ये बिल्कुल रेडी है। मैंने आपको इसको बहुत आसान वे में बनाना बताया है। इसके अंदर हम लास्ट में डालेंगे एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर। इसको अच्छे से मिक्स करके हम इसको कर लेते हैं डिश आउट। सो फ्रेंड्स, तैयार है हमारा ये tari wala chicken. ये recipe बैचलर्स के लिए बहुत आसान है, साथ में जिन्होंने अभी अभी कुकिंग ज्वाइन की है वो भी इसको बहुत आसानी के साथ बना सकते हैं।
दोस्तों, अगर आपको मेरी recipes आती हैं पसंद तो इनको लाइक कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स में, फैमिली में, रिलेटिव्स में।
और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपके साथ एक नई recipe में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।